में जल रहा था। बताया जाता है कि एक दिन बूटा अपने खेत में काम कर रहा था, तभी उसने देखा कि कुछ लड़के एक लड़की के पीछे पड़े हैं। बिल्कुल फिल्मी अंदाज में वह लड़की दौड़ती भागती बूटा से मदद मांगती है और बूटा द्वारा मदद करने के साथ ही दोनों की मोहब्बत का सिलसिला चल पड़ता है। दोनों आगे चलकर शादी कर लेते हैं और उन्हें एक बच्ची होती है। हालांकि कहानी में असली ट्विस्ट तब आता है जब भारत पाकिस्तान बंटवारे में पाकिस्तान जा चुके ज़ैनब के घर वालों को उनकी बेटी के बारे में पता चलता है, जिसके बाद ज़ैनब को कुछ दिनों तक भारत के एक रिफ्यूजी कैंप में रखने के बाद पाकिस्तान भेज दिया जाता है और बूटा और उसकी बेटी यहीं हिंदुस्तान में रह जाते हैं। आगे चलकर ज़ैनब और बूटा की कहानी तब और दर्दनाक मोड़ ले लेती है जब बूटा अपनी पत्नी को खोजता हुआ पाकिस्तान जा पहुंचता है और यह पाता है कि ज़ैनब अब किसी और की हो चुकी है। डॉट बूटा की लाख मिन्नतों के बावजूद ज़ैनब उसके साथ हिंदुस्तान वापस लौटने से मना कर देती है। ज़ैनब के इस तरह ना कहने से आहत बूटा लाहौर में ट्रेन के आगे कूदकर जान दे देता है। आपको बता दें कि लाहौर के मियाँ साहिब कब्रिस्तान में आज भी बूटा की मज़ार मौजूद है।